शिम्रा नगनिकम चुना में भाजपा कॉंग्रेस जीत के तावे कर रही है और दोनों दरों की नेता एक दूसरे पर आरोप प्रत्यरोप लगाने शुरू हो गए हैं खासकर शिम्रा स्मार्ट सीटी कुलेकर कॉंग्रेस लगातार भाजपा पर हमलवार है और स्मार्ट सीटी के पैसे की दूर्पयोग करने के आरोप लगा रही है मुख्यमंद्री के प्रधान सलाहकार मीडिया नरेश चोहान ने भाजपा पर निशाना साधा और कहा कि भाजपा ने जो पांच साल पहले नगनिगम चुनावों के दौरान वादे किये थे उन्हें वो पुरान नहीं किया और लोगों की समस्याओं को समधान करने की बजाए उनकी समस्याओं को बढ़ाने का काम भाजपा ने पांच साल तक किया है उन्होंने कहा कि भाजपा पांच साल तक नगनिगम में आपस में ही लड़ती रही है वही नरेश चोहान ने कहा कि पुर्वक के कॉंग्रिस कारेकाल के दुरान शिमला शहर और धरमशाला को स्मार्ट सीटी में शामिल किया गया था पर दोहजार सत्या में भाज़पास सत्ता पर काबिस हुई शिमला शहर में स्मार्ट सीटे के तहट जो काम होनी थी वह नहीं हुए स्मार्ट सीटे को लेकर जो सपने संजोए गए थे उसे भाजपा ने पुरी तरह से बरबाद कर दिया सुनिये और क्या बोले मुख्यमंत्री के प्रधान सिलहाकार मीडिया नरेश शोहान पिछले पांच साल नगर निगम में भाजपा की थी और चुनाओ के दोरान जो भाजपा ने उस वकत शिमला की जनता से जो वादे किये थे उन पांच सालों में वो पूरा नहीं कर पाए शिमला की जनता की समस्याएं बढ़ी विकास की दिश्टी से शिमला रुका रहा इन पांच सालों में और पांच साल के दोरान जो भाजपा की थी उनका अधिक तर समय आप देखें जब भी हाउस होता था तो उसके अंदर आपस की गुटबाजी की बज़ा से वो सारा पां की बात करें या आप ट्राफिक जैम से निजाब देनाने की बात करें या स्मार्ट सीटी के अंदर जो शिमला के लोगों ने एक सपने देखे थे वो जिस परकार से बरबाद हुए हैं इन सबी चीजों के लिए शिमला के लोग द्वारा से जो है कॉंग्रस पार्टी को सता लाना चारें और दूसरा स्वाल ये है जो स्मार्ट सीटी के जो प्रोजेक्ट्स थे आप शिमला स्मार्ट सीटी की बात करें या धरमशाला जो स्मार्ट सीटी में शहर था ये दोनों शहर जो है कॉंग्रस जो राज था बारा से स्तारा के बीच कॉंग्रस की सरकार थी महा से जो है दोनों सिटी जह मेस्मार्टीं में शामिल किया गया था लेकिन Duj immuãy कि आप जिकर करें कि पर्किंग कि समस्या पहले से बड़ी ट्रैफिक जयम कि समस्या पहले से बड़ी पानी कि अङले सीवर की जो लाइने हैं वह नहीं बड़ी और एक स्मार्ट शहर के अंदर और बहुत सारी चीजे जो है स्मार्ट होने चाहिए थे लेकिन सारा का सारा बजट जो है एक शिमला की सडकों में कॉंक्रीट की सडके बनाने में जो डंगे लगवाएगे या रेलिंग के जरीए जो देखने के लिए एन टीवी के फेस्बुक पेज को लाइक करें और यूटीव चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो शेर जरूर करें